Drishyam2 के डे थर्टी एट और सर्कस के डे थ्री के बारे में बात करेंगे। डे थ्री के एडवांस बुकिंग की अगर मैं बात करूँ सर्कस की, तो वो डे टू से के दो डे टू से भी कम आते हुए दिख रहा है, दो करोड़ के आसपास हो रहा है जो मेरे पास इन्फॉर्मेशन है, एक दो आवर पहले का है एक्चुअली, शायद इसके बाद थोड़ा अपडेट भी हो जाएगा। लेकिन ये मूवी दोस्तों कहाँ पे मुझे लगा था दस करोड़ तो मिनिमम, चलो फ्लॉप है पता है, लेकिन एटलीस्ट दस करोड़ करेगी संडे को, ऐसा लगा था। कलेक्शन के अनुसार मुझे लगता है दोस्तों नौ करोड़, आठ नौ करोड़ के आसपास करेगी, मुझे नहीं लगता है दस जाएगी। पकड़ के चलो अगर नौ करोड़ करती है तो ट्वेंटी टू करोड़ का इसका तीन दिनों का कलेक्शन आता है। मैं सही हूँ तो यार मेरा मैथ्स या एक्चुअली <laughs> या सिक्स एंड सेवन थर्टी नाइन या ट्वेंटी टू करोड़ का तीन डे का कलेक्शन आता है। एक सौ पच्चीस करोड़ में ये मूवी बनी थी। ये मूवी पचास साठ करोड़ पे फिनिश होती हुई दिख रही है। It it is a disaster movie and over confident Rohit Shetty को बहुत बड़ा झटका मिला। एनीवेज चलो बात करते हैं अभी drishyam2 के बारे में। Drishyam2 आउटस्टैंडिंग है, उसका एडवांस बुकिंग तो अपडेट नहीं दिया है उन लोगों ने क्योंकि एट प्रेजेंट कम शोज कम शोज है, लेकिन मंडे से इसके शोज़ वापस बढ़ेंगे, सर्कस के शोज़ इसको मिलने वाले हैं, ऐसी न्यूज़ आ चुकी है और कुछ थिएटर सर्कस के शोज़ निकाल रहे हैं। आ, तो देखो जो ये मूवी है ना वन पॉइंट फाइव से लेके वन पॉइंट सेवन फाइव करोड़ कर रही है। आ, अगर ये मेरा प्रेडिक्शन एक्यूरेट आता है तो उस अकॉर्डिंग ये दो सौ अट्ठाईस करोड़ जाएगी भारत में, और वर्ल्ड वाइड की बात करूँ तो तीन सौ चौबीस से लेके तीन सौ पच्चीस करोड़ का बिजनेस इसका हो जाएगा। इट इज़ आउटस्टैंडिंग, अच्छी चल रही है। किक और चेन्नई एक्सप्रेस को अगले दो तीन दिन में ऑफिशियली तोड़ देगी ऐसा लग तो रहा है अभी, और अगले वीक में मुझे तो लग रहा है कि इसको ज़्यादा स्क्रीन्स आएंगे, थोड़ा सर्कस के भी स्क्रीन्स मिल जाएंगे, कोई टेंशन नहीं। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, अपडेट्स देता रहूँगा।